आज मैं आपको माइकरेम से कंदिल की इस तरह से बनाते वो बताऊंगे दिवाली भी नस्दिक आ रहे हैं तो इसलिए मैंने माइकरेम का जो कंदिल है उसका वीडियो बनाया है और लास्टाइम भी मैंने कंदिल डाला था लेकिन उसका जो बेस है जो मैंने उसका बेस जो यूज किया था वो कुछ लोगों को मिलने रहा है अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगेगा अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें और कमेंट करना ना भूलें और एक इंपोर्टन चीज़े बहुत से मेरी वीवस मुसे के रहे कि आपके वीडियो दीख नहीं रहे है या फिर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन नहीं आ रहे है तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जब आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करते हैं उसके कुछ सेकेंड बात व सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकोन जरूर क्लिक कीज़े उससे क्या होगा कि जो मैं वीडियो डालती हूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको जरूर मिल जाएगे तो चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते है तो फ्रेंड हमें माइक क्रेम का कंदिल बनानी के लिए चाहिए मैंने यहां पर लाइट औरेंज कलर यूज किया है आप चाहे जो आपके पसंद का कलर हो वो आप यहां पर यूज कर सकते है और यहां पर मैंने मटका शेप बीट्स यूज किये है ग्रीन कलर के और कुछ ब्ल्यू कलर के और मिडियम साइज बेल यूज की है ब्ल्यू कलर क है। और पिर बसकटते है। года कन्दिल को घंके करने के लिए कि एक दीडी आ दो इंचरे की आपके पैस जो है, आप रिंगिए आप सकते हैं। और मैंने यहां पे लिया है एक बॉल, यह मीडियम साइज बॉल है, लास्ट टाइब मैंने कंदिल डाला था, उसके लिए मैंने स्पेशल जो लाम्प का कवर केस होता है, वो यूज किया था, लेकिन बहुत सारे मेरे व्यूवर्स ने मुझसे कहा कि वो मिल नहीं रहा है, और उन्होंने बहुत धुणने के कोशिश की लेकिन उनको शायद मिला नहीं, तो मैंने सोचा कि आज मैं आपको वही जूमर किस तरह से बनाते हैं, वो सिखाऊंगी, और थोड़ा सा डिफरेंट है, दोनों कंदिल में, तो आज हम बनाने जा रहे हैं कंदिल बॉल से, और यह म करते हैं, तो ऐसा ही मेरे पास एक पड़ा हुआ था, वेस्टेस था, तो मैंने यह लिया है, और मैं इसे यह बीच का जो इसका पोर्षन है, वो में कट कर दूंगी, थोड़ा सा चाकू या कुछ गरम करके, इसे इस तरह से कट करना है, थोड़ी सावधानी से कीजे करेंगे, उसे थोड़ा कम राउंड सरकल में हमें इसका कट करना है, कुछ इस तरह से शेप इसका हो जाएगा, और हम इससे बनाएंगे, बाद में हम इससे सेलो टेप लगा के चिपका देंगे, और इससे गंदिल बनाएंगे, और हमेजा की तरह लाइटर और सीजर, तो ज अब जरे फ्रेंट स्टार्ट करते हैं, तो सबसे पहले हम यहाँ पे 1.5 इंच की रिंग लेंगे और यहाँ पे मेरे हाथ में 8 कॉड है, जो सारे हमारे 2.5 मिटर के हैं, इसे में इसके अंदर डालूंगे और ठीक से डिवाइट कर लूंगे, अब यह जो एक स्राइक मेनी कॉड ली है, आदा मिटर की इससे हम इसे राप कर लेंगे इक्स्ट्रा कॉर्ड को कट कर देंगे और इसे जला कर स्टिक कर देंगे अब हमने इसमें 8 कॉड डाले थे, उसे टर्न कर के लिए मतलब है डबल हो गए तो अब जो हमारे पास है वो 16 कॉर्ड है तो हमें 4-4 कॉर्ड का यहाँ पर कॉलम बनाना है फर्स्ट नौट जो है थोड़ा डिस्टरंस रख के लगाएंगे मैंने यहाँ पर एक इंच तक डिस्टरंस रख रहा है एक नौट लगाने के बाद हम इसमें बिट्स डालेंगे मैंने क्रीन कलर के मटका शिब बिट्स यहाँ पर यूज किये है और फिर से यहाँ पर नौट लगाएंगे फिर बिट्स डाल के नौट इस तरह से कॉलम बनाना है तो देखें फ्रेंट से हापे मैंने छे बिट्स डालते हुए यह इतना कॉलम बना लिया है इसी तरह से हमें और तीन कॉलम यहाँ पर बना लिया है तो देखें फ्रेंट से हापे मैंने इस तरह से चार कॉलम बना लिये हैं और मैंने यहाँ पर एक रिंग ली है यह 3.5 इंच की रिंग है साड़ी तीन इंच की रिंग है अब हम इस रिंग को यह सारे कॉड अटेच करेंगे पहले कॉड को अंदर से लेंगे एक काम करते हैं सारे कॉड अंदर ले लेते हैं इस तरह से अब मैंने हाँ पर एक कॉलम उठाया और इस रिंग के उपर से ले लूँगे इस तरह से सारे कॉड को हमें सिर्फ एक ही बार इसके उपर से लेना है इस तरह से और एक बार इसे टाइट कर लेते हैं अब यह पर नॉट लगा देंगे इसी तरह से सारे कॉलम हम अटेच कर लेंगे अब जो यह गाप दिख रहा है उसमें हम कॉड लगाएंगे तो मैंने कॉड ली टू एन हाफ मीटर की अटेच कर लेंगे इसे इस तरह से डबल किया है और इस गाप में हम पॉड डालेंगे झालेंगे बालेंगे इस यह बल्ली जितने बी नाप सत कोड और जितने भी ग्याप थे उ सारे मेंने चॉर्ड भर दी और एक ग्याप में मैंने च्यीकॉड डाले है, सारी जगन मिने च्यीकॉड डाले है तो टोटल कॉड हमारे 24 है 02.5 मीटर के कॉड है अब जो है हमें यहां से सिंपल नॉट स्टार्ट करना है तो देखिए नॉट के बाद में मैंने एक लाइन पूरे यहां पर बीच लगा लिये है यह जो नॉट है इन दोनों के बीच में इस तरह से मैंने पूरा सरकल किया है और मैंने यही बीट से यहां पर यूज किया है मटका शेप ग्रीन कलर अब हम फिर से यहां पर नॉट लगाएंगे जो हमने बीट डाले हैं उसके नीचे हम नॉट लगाएंगे कर दो लगाएंगे कर दो लगाएंगे कर दो लगाएंगे कर दो लगाएंगे प्रेंगे यहीं कर दो कर दो में बीट कर दो कर दो अरू यहाँ पर मैंने थोड़ा थोड़ा करके यहाँ लूज़ नॉट लगाये हैं और इसका बढ़ा कर लिया हैं अब हमें इसको इसके अंदर डालना है तो मैं अबको बता दूँ कि यह एक बॉल है वाइट कलर का इसके ऊपर जो मैंने यह चिपकाया है यह पॉट्टेल में जो पार्सल के डब бизнес ऑते हैं इसे मैंने इसे कटकर दिया है और यह अंदर का जो बॉल है इसे भी मैंने कट से इसे कट किया है तो इस तरह से मैंने यह बनाया है अब हम इसे इसके अंदर ढालेंगे और फिर से बिट्स डालते हुए नौट स्टार्ट करेंगे. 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 झाल झाल कर दो कर दो कर दो कर सकतक है कर दो दो आ लो, कि यहता है। लुट कर दो नौ भल लुट आ झात व तो देखिये फ्रेंस यह जो बीड्स की लाइन है यह मैंने 12 लाइन तक इसमें बीड्स डाले है और इसकी जो इंडिग है वो मैं कुछ थोड़ी अलग तरीके से करूँगी तो मैंने यहाँ पर सारे कॉर्ड इखटे कर लिये हैं इसे हम बांध लेंगे यहाँ पर मैंने एक 30 cm की कॉर्ड ली है इस कॉर्ड से हम इससे बांध लेंगे तो इससे हम इससे बांध लेंगे तो इस तरह से यहाँ पर हमने गाट लगा ली है और यह जो कॉर्ड इसे हम ठाइट होने के लिए थोड़ा थोड़ा खीच लेंगे तो अब हम इससे एक्स्ट्रा जो कॉर्ड इसे कट कर देंगे और यहाँ पर जला का स्टिक कर देंगे अब जो बचे हुए कोड़े इसे हम कट कर देंगे तो देंगे कर देंगे यह जो कॉर्ड है यह मैंने पूरा हाइट मतलब इसका जो है यहां से यहां तक दस इंच तक मैंने यह कट किया है हाइट इसकी उसके बाद यह मैंने पाच इंच तक कट किया है और मैं आपको बता जेती हूँ यह दिखे का importante से जो उपर के कॉड है इस्सारे राउंड ये मैंने कॉड कट किये है और और पाच इंच की डिस्टनस पर मेंने कॉड कट कर दिये है अब जो है हमें इसमें बैल लगाना है तो मेने यहां पर दो कॉड ले यहां पर में ब्लू लएर के बीट्स यूज कर रही हूं दोनों कॉर्ड को मिला के हम इसमें ये बिट्स डालेंगे फिर इसमें बेल डालेंगे ये बेल जो है वो मेडियम साइज में ने आप यूज किया है और इसे लाइटर से जला कर स्टिक कर देंगे मैं आपको और एक बताती हूँ आपकर जँआशनक्स dakika लग सत पनी साइज में ये बताता है सब दोब ओब अज बताता है झालší ऊपको लो रहाँ अबता है झाल झाल हम तो हमें सारे बेल इसी तरह से लगा लेने हैं इस सारी कॉर्ड में हमें बेल और बिट्स डालते हुए जाना है लगाते हुए तो फ्रेंज देखें इस तरह से मैंने ये बेल लगा लिये हैं स्टैंड करने के बाद कुछ इस तरह से दिखेंगे लेयर में दिखेंगे ये दो लेयर में इस तरह से दिखेंगे तो बेल लगा के कम्प्लीट हुआ है, अब देखें यहाँ पर जो यह रिंग है, आप चाहे तो इसे राप कर सकते हैं, या पिर ऐसे भी ऐसे छोड़ सकते हैं, ये रबरा इसे लगाया था मेंने, यहाँ पर मेंने कॉड ली है, जो हमने यहाँ पर देखें, एक्स्ट्रा कॉ शुक्त करदें वासे है बीच बीच में और इसे आदा मीटर तख कोट में ने जोईन करके अब हम इसे थोड़ा ससे जला लेंगे रिहां से एपयर करने कि यहां पर पीछे स्टिक कर देंगे इसे में स्ट्राट कर देंगे यज जेता तो इस तरह से मैंने पुरी रिंग रैप की है, एक्स्ट्रा कॉट जो है इसे हम कट कर देंगे तो एस तरह से यह हमारा दिवाली कंदिल बनके रडी है तोफ्रेंज ये था हमरा माई क्रेंग कंदिल का वीडियो, I hope आप सभी को आपको अच्छा लगा होगा अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें, सबस्क्राइब करें सब्सक्राइब के पाज़े में जो बेल आइकोन आता है उसे प्रेस करना ना भूले ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले तो थैंक यू, बाबाई, मैं जल्दी लोटूंगी नई वीडियो के साथ तब तक के लिए बाबाई